कौन बनेगा करोड़पती? एक ऐसा शो है जिसने अब तक ना जाने कितने लोगों को करोड़पती बनाया है और ना जाने कितने ही लोगों के सपने पूरे किये। कौन बनेगा करोड़पती सीजन 14 में भी अब कई कंटेस्टेंट्स लखपती बन चुके हैं। हाली की एपिसोड में एक ऐसा कंटेस्टेंट होट सीट पर बैठा जिसके पास शो में आने से पहले कपड़े खरीदने तक के पैसे नहीं थे पर उसने पचास लाख रुपए जीत कर अपने सपने पूरे कर लिए ये कंटेस्टेंट है 24 साल के रिशी राजपूत लेकिन इस तो उनकी आँखें खुशी से नम हो गई बेटे के साथ कंपेनियन के रूप में आई उनकी मा की भी आँखों में आसू थे एक दिन में महज 150 रुपए कमाने वाले रिशी राजपूत ने जब कौन बनेगा करोडपती सीजन 14 में अमिताब बच्चुन के सामने अपनी कहान नी सुनाई तो हर कोई हैरान रहे गया आर्थिक तंगी की मार झेल रहे रिशी राजपूत ने बारवी के बाद पढ़ाई नहीं की क्यूंकि उन्हें घर चलाने के लिए पैसों की जरुरत थे और वो घरों में वेल्डिंग का काम करते हैं उनके छोटे भाई वहन हैं जिन राजपूत ने कहा कि जब मेरा सेलेक्शन के बीसी के लिए हुआ था तो मैंने काम करना बंद कर दिया था और अपनी जगह अपने भाईयों को काम के लिए भेशता था मैं पढ़ाई करता था यहां आने के लिए धंके कपड़े नहीं थे इसलिए मेरी मान ने रिष्टदारों से पैसे और कपड़े उधार मांग कर इंतिजाम किया था जब यहां आ रहा था तो पता नहीं था कि दुनिया यूँ बदल जाएगी सोचा नहीं था कि इतने पैसे जीतूंगा अपने बुद्धी कौशल से सब को हैरान करने वाले रिशी राजपूत ने शो में चंद मिंटो में ही 50 लाख रुपे जीत लिये उन्हें 75 लाख रुपे वाले पंद्रवे सवाल का सही जवाब नहीं पता था जिसकी वज़ा से रिशी ने शो क्वीट कर दिया जिस वक्त उन्होंने 50 लाख की धनराशी अपने नाम की उस वक्त शो के होस्ट अमिताब बच्चन ने एक बड़ी ही दिल्चस्प बात उनसे कही उन्होंने कहा कि एक गणित कम्प्यूटर महशय ने भी लगाया है आपने यहां जो चंद मिंटों में कमाया है ना उसे कमाने में आपको जीवन में 27 साल लग जाते इसके बाद अमिताब और दर्शकों ने रिशी राजपूत के लिए तालियां बजा कर अभी वादन किया लेकिन अब जब उन्होंने इतनी धनराशी जीत ली है तो उन्होंने कहा कि इससे मैं अब अपना घर बनाऊंगा भाई बहन की शादी कराऊंगा और एक दुकान खो पर है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ